इसके उसके उस पर भी मुझे पूरा वरोसा है मुझे किसी प्रकार से कोई शिकायत नहीं है और मैं पूरी तरह से निर्दोस हूँ और इन आरवपों का सामना करने के लिए तैयार हूँ जाच एजनसी जहां भी उचित समझेगी उसकी हर जाच में सहयोग करने के लिए मैं तैयार हूँ मुझे पहले भी भरोसा था आज भी भरोसा है सुप्रिम कोर्ट से उपर इस देश के अंदर कोई नहीं हो सकता है और सुप्रिम कोर्ट का आदेश सरमान है और मुझे या मेरे समर्थकों को या मेरे समर्थकों को नयाय मिलेगा क्योंकि लगातार कई महिने से गाली पर गाली गाली पर गाली आरोप पर आरोप आरोप पर आरोप इससे हमें भी कष्ट होता है हमारे परिवार को भी कस्ट होता है, हमारे समर्थकों को भी कस्ट होता है, लेकिन हम चाहेंगे कि निस्पक्स जाच जो सुप्रिम कोड के आदेशा अनुसार दिल्ली पुलिस कर रही है, वो करें और सीग्र ही, सीग्र ही, मेरा एक सब्द है, कि सीग्र ही, जल्द से जल्द ये जाच पूरी करके जो भी कारवाई बनती हो, उसे करना चाहिए, पॉस्कों जैसे दंभीर आरोप की चच्चा हो रही है, क्या कहीं है? देखे, मुझे न्याय पालिका पर भरोसा है, जाच पर भरोसा है, जैने की प्रक्रिया है, उस पर भरोसा है, अलग से मुझे कुछ नहीं दाना है. फटरेशन के अधर्श के तौर पर सांतर जी आपके लोग बोलना है, कि आप सिल्वा दे देंगे, तो एक सही जाच हो जाएगी, इसका आप अपर जैना है? फटरेशन का कोई रोल नहीं है, और इन लोग की डिमांड लगातार बदलती है, अगर इनके पुराने बयानों को आप सुनेंगे, तो ये जनौरी में इनकी मांग निकल करके आई थी, कि अपने पद से इस्थीपा दें, मैंने उस समय कहा था कि पद से इस्थीपा देने का मतलब है कि मैंने इनके आरोपों को स्विकार कर दिया, मेरा कारिकाल लगभग पूरा हो चुका है, जब तक नई बाड़ी नहीं बन जाती है, और अभी सरकार ने आईयो की एक कमीटी गठित की है, तीन लोगों की कमीटी की गठित की है, जिसमें एक हाई कोर्ट का जजज होगा या सुप्रिम कोर्ट का जजज होगा, उनकी देखरेक में 45 दिनों के अंदर चुनाव संपन होना है, चुनाव संपन होते ही मेरा कारिकाल स्वता समाप्त हो जाएगा, इस्थीपा कोई एतनी बड़ी चीज नहीं है लेकिन अपराधी बन कर नहीं, अपराधी बन करके नहीं, मैं अपराधी नहीं हों और इनकी डिमांड लगातार बदल रही है अगर इनके बयान को आप सुनेंगे तो लगातार यह देखेंगे कि यह हर रोज एक नया बुद्धा लेकर करके आजाते हैं इन्ही के कहने पर जाज कमेटी बनी इन्ही के कहने पर एक ऐसा है जिसको जाज कमेटी में सामिल नहीं होना चाहिए था उसको भी सरकार ने सामिल किया मुझे आपत्ती करनी चाहिए थी मैंने कोई आपत्ती नहीं की जाज कमेटी की रिपोर्ट लगातार इनके पास पहुँच रही थी कौन-कौन खिलाडी क्या-क्या बोला लगातार डे-बाई-डे इनके पास पहुँच रही थी इनको जब आभास हो गया कि जाज कमेटी में कोई आरोफ सिद्ध नहीं हो रहे हैं तो इन्होंने कमेटी के सारजनिक होने का इंतजार भी नहीं किया और ये सुप्रिम कोर्ट चले गई और एक कोई नया मामला लेकर के भी गए हैं और सुप्रिम कोर्ट में नया मामला लेकर के गए हैं और इन्होंने जिन बच्चों को पहले पेस किया है कोई नाबालिक में नहीं जानता एक ऐसा हवा में निकल करके आ रहा है कि उसमें से कोई नाबालिक है तो मेरा सवाल है कि उ आज कमेटी के सामने क्यों ने पेस किया गया और मैंने एक आडियो दिया है जिसमें एक खिलाडी मैंने एक आडियो दिया है जिसमें धरने पर बैठा हुआ एक खिलाडी किसी लड़की से कह रहा है कि किसी भी लड़की का इंतजाम कर दो किसी भी तरीके से इंतजाम कर दो मत आप लोगों को उक्साएंगे भड़काएंगे सबूती कठा करेंगे और फिन तीन महीने बाद एक ले जाकर के फिन किसी ना किसी को पेस कर देंगे चलिए मुझे उस पर भी कोई आपती नहीं है यह काम जाज़ेंसी का है वो जाज़ेंसी काम करेगी लेकिन हमने तो लगाता सरकार के फैसले का सम्मान किया और यह लगातार इसका उलंगन कर रहे है रोज रोज यह नई डिमांड ले करके आ जा रहे हैं अब जाच एज़ेंसी की रिकोर्ट सारजनिक होने का इनको इंतजार करना चाहिए फिन यह धरने पर बैट गए अब धरने पर बैट गए पहले सबल ने इनकी मांघ थी F tookar के जाए चलिह भाई इनकी मांघ सिलगार हो घई अब इनको चाहिए आप कहते हैं कि जेल के अंदर होना चाहिए सारे पादों से लोग सभा का सदानिक हूँ यह पद मुझे बिनेस फोकाट की क्रिपा से नहीं मिला है हमारे छेतर की जंता ने मुझे दे रखा है और एक बार नहीं, छेच्छे बार दे रखा है छेच्छे बार मुझे को दिया, मेरी पतनी को दिया अब उनकी क्रिपा पर नहीं है अब उस्ती संग का अध्यक्त पद भी उनकी क्रिपा पर नहीं है मैं चुनाव लड़कर के जीता हूँ अब आपके मादम से आप सवाल पूछेंगे तो मैं कहना चाहता हूँ एक ही परिवार और एक ही अखाडा क्यों हरियाना के अन्ध खिलारी क्यों नहीं खिमानचल के महराष्टा के मद्द परदेश के केरला के करनाटका के तमिलनाडू के बंगाल के आसाम के देश के अन्ध परांतों के खिलारी क्यों नहीं बारा साल से लगातार इनके साथ योन उत्पीड़न होता है केवल इनके साथ वो योन उत्पीड़न देश के अन्ध खि पिलारी और 90 पर्षंट गार्जियन बिर्भूसर सिंगे साथ है क्योंकि मैंने काम किया है मैंने खेल को जहां तक सेवा दे सकता है इमांदारी से सेवा दिया है और इसलिए आज देश का एक जबकि इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी है कि कोई निकल करके आ जाए लेकिन एक सवाल मैं मीडिया के माध्यम से आपके माध्यम से रखना चाहता हूं कि 12 साल से इनके साथ ही हो रहा है एक अखाड़ा एक फेमली और इस 12 साल में भी एक बार एक बार भी ये सिकायत लेकर के ना तो खेल मंतराले में गए हैं ना किसी पुलिस इस्टेशन पर गए हैं ना हमारी तारीफ करते थे यह जो खे Characterре अधरने पर वैठे हैं या अपने सादी में मुझे क्यों मुलाते थे फिर जोडे में ङो करके मेरा फोटो के लेते थे मेरा अथिरबाध क्यों लेते थे लेकिन मैं एक समयधानिक पत्पर हूँ, मेरी एक बोलने की मर्यादा है, उस मर्यादा के तहत मैं बोल ना हूँ, अब मामला सुप्रिम कोर्ट के पाले में है, दिनली पुलिस के पाले में है, जो भी निर्ड़े करेगी, हम मुझे उस साजीस के पीछे कौन लोग है, आखिर आपको इससे पीछे क्या दिखता है, कौन है वो, एक फैमली, एक पखाड़ा, और इसके पीछे कौन लोग है, देखे, देखे, मैं सुरू से, सुरू से कह रहा हूँ, कि इसमें एक उद्द्योग पती का हाथ है, कांग्रस का हाथ है, मैं सुरू से इस बात को बोल ला और कांग्रेस का हाथ है तो आज दिखाई पड़ गया कि किसका हाथ है जब इनकी मांग मान ली गई फाई यार दर्ज की गई जाज तरीके से कहिए कि कारवाई शुरू हो गई तब आप क्यों नहीं जा रहे है अब क्यों मोदी जी के खिलाप बोलने है अब क्यों खेल मंत्र वो कोई रिटायर गॉइरनर है क्या ना उसका सत्पाल मली को बुलाने की क्या जरूरत है प्रियंका गांधी जी को सथ मालूम होगा कि विपंदर हुगड़ा ने कहां लाकर के मुझे फसा दिया उस दिन उनको मालूम पढ़ेगा यह जाज की रिपोर्ट आएगी तब उनक राजनेती करन सुरू से मैं तो फर्स डे से कह रहा हूं कि ये खिलाडियों का धरना नहीं है ये एक खड़ेंतिकारी लोग है जो हमारी पार्टी को नुक्सान पहुंचाना चाहते हैं जिसमें मुझे मोहरा बना रहे हैं ने लेक्तिय क्या तरफोगा पंकाम यहाना purpose मायदक सवाल कई क्या कर दूंता है जिसको नियमता केसी तरफियों वैं इसका है मैं सब चीजोंपर नहीं बोसकता है मामला सुप्रेम कोट में है और सुप्रेम कोट के संग्यान में है और पुलिस के निगरानी में है कि कि आपका बाध कर दे रखिए जाज कमेटी को यह कोई जुरूर है वह लड़कियों से बात करता है कि भाई लड़की किसी भी तरीके से लड़की ले आए क्योंकि जो आई-व के सामने जो बच्चे पेस हुए हैं या जो बच्चे उवर साइट कमिटी के सामने पेस हुए हैं उसमें वो बच्चा नहीं था यह दब मुझे उस बच्चे का नाम पता भी नहीं मालूम है लेकिन वो बच्चा नहीं था सांसर जी जैसे की सोला से ठाला इजन खेल हुआ तो क्या इस खेल को पहली बार रोका गया था और दुबारा हो गया इसके बाद कैसे देखा जाए कि इतना सुरू हो गया आप देखिए बहुत अच्छा सवाल आपने किया यह कहते कुस्ति को बचाना है इसलिए हम इस धरने पर बैठे हैं हमारे देश को एसिया चेंपियंशिप जूनियर एलाट थी आपने पत्रली क्लिक करके उसको कैंसिल करवा दिया यह नहीं कुस्ति को बचाया दूसरा ओपन नेशनल टूर्नामेंट हो रहा था उसको इन्होंने रद करवाया एक काम यह उन्होंने कुस्ति को करके बचाया महिलाओं का कैम चल ला था बच्चियां आ चुकी थी उनको कैम छोड़ करके भागना पड़ा और वो आज तक कैम नहीं लग पाया यह इन्होंने कुस्ति को बचाया और जब ओबर साइट कमेटी बनी थी तो उसमें तीन सब्ता का समय दिया गया था तीन सब् डेट्रसन को भंग नहीं किया गया था जब ओबर साइट कमेटी ने अपने आपको यह हो गया कि यह वबर साइट कमेटी नहीं है तो चुकी देश में जैसे इस समय ऐस्या चम्पियंसिप होना है फिर स्वर्ड चंपियंसिप होना है हमारे इहां खेल रुका हुआ है कोई नहीं हो रहा है कोई ओपन नहीं हो रहा है तो जब नहीं होगा अगर कईट का नहीं होगा अंडर 15 का नहीं होगा तो यह जाने के लिए टीम कैसे बनेगी एक प्रक्रिया है यह कि पहले हमको कराना पड़ेगा हमारी फ्रटेशन भंग नहीं थी हमने जो है इस खेल को करवाया अब ये खेल को करवाया तो हमने भाई हर्याना के खिलाली लड़े, बहुत बड़ी संख्या में लड़े, बच्चे मेडल लेकर के गए, मैंने कोई मेडल सिरिमनी नहीं की, मैं कभी अखाडे पर नहीं गया, मैं बैट करके अपनी कुष्टी को देखता रहा, कुष्टी लिखने का अधिकार मुझको भी है, हर्याना की कई बच्चियां मेरे पास आई, कि सर मुझे फोटो लेना है, हमने का बैटा आज फोटो भीजाओगे, अवकल इसी फोटो पर मुकंदमा लिखाओगे, उन्होंने का नहीं सर मुझे तो लेना ही लेना है, फिर उनकी मा निक कर देना, ये खेल को बचा नहीं रहे हैं, और ये आने वाले समय में पता चलेगा कि चार महीने के अंदर इन्होंने खेल का कितना बड़ा नुपसान कर दिया है, आप चाहते हैं कि जो उत्रपदेश के खिलाडी है, दूसरे राज्यों के खिलाडी है, वो भी भाग ले ता हर्याना के रहते थी, मैंने उस पर प्रतबंद लगाया, लेकिन मैंने प्रतबंद लगाया कि हर्याना का खिलाडी अपने ही राज से खेलेगा, अब यहां पर यह सवाल उठा, जब यह मैंने प्रतबंद लगा दिया कि हर्याना का खिलाडी अपने ही राज से खेलेगा, त तो हरियाना में गेम बहुत उपर है, हरियाना में दसवे नंबर का जो बच्चा होगा, बरावे नंबर का बच्चा होगा, वो भी कई राज ऐसे हैं, उनसे अच्छा है, तो अगर हरियाना को टोटल हम ब्रेक कर देंगे कि एक खिलाडी हिमांचल से ही खेलेगा, एक आसाम से एक खिलाडी खेलेगा जो अपने राज का गोल्ड हो जिसके पास होगा एक खेलेगा लेकिन खेल का नुकसान ना हो इसलिए मैंने एक open national की ब्योस्ताथ कि national होने के साथ ही हमें open national कराएंगे जिसमें कहीं किसी भी प्रांत का कोई खिलाडी भाग ले सकता है और उस पर मैं हर्याना को गए यह इसलिए किया गया कि जिससे खेल का नुकसान ना हो अगर हम एक ही खिलाडी खिलाएंगे और हर्याना का खिलाडी अब हर्याना का खिलाडी भी जब अन राज्यों से खेलता था तो पैसा देकर के खेलता था चोरी से खेलता था गलत सार्टिफिकट बना सब्सक्राइब जिससे हमारा खेल कायन है अब सवाल यह उठता है कि एक पहले हमारे देश में कि ओलम्पिक के लिए यदा कदा कोई जो है कि मतरफ क्या कहते हैं कोटा लेकर के आता था तो उस समय हमारे हाँ नियम था कि जो फिलाड़ी अपना कोटा लेकर के आएगा वही खेलने के लिए जाएगा आपको याद होगा कि नर्सिंग यादो वर्ड चम्पियंशिप में के माध्यम से ओलम्पिक में क्वालिफाई किये थे और सुसील कुमार जो डबल दो मेडल जिनको लगातार थे उन्होंने मांग की थी कि इनका ट्रायल कराया जाए लेकिन उस समय हमारा जो नियम था कि जो क्वालिफाई करके आया है वही जाएगा तो इसलिए अतनाते एक बहुत बढ़ा बिवाद हुआ और अन्तो गत्वा सुसील कुमार उनर्सिंग अदो का ट्रायल नहीं हो पाया इस बार के ओलंपिक में मैंने महसूस किया कि इस ब्योस्था में परिवर्तन की जरूरत है क्योंकि कई देश में ये ब्योस्था चल लही है क्योंकि मालीजे कोई रसलर है जिसने क्वालिफाई किया और वो उसको हलकी फुलकी चोटा गई या उसकी थोड़ी तबियत खराब है तब भी वो नहीं बताता है कि हमारी तबियत खराब है तब भी वो नहीं बताता है कि हमको चोट है क्योंकि मेडल नहीं आएगा तो ओलंपियन कहे जाएंगे और कई देशों का अध्यान करने के बाद और इन खिलाडियों से भी बात करने के बाद और कोचों से बात करने के बाद एक कमिटी बनाई गई और उस कमिटी ने ये फैसला किया कि अब ओलम्पिक में कोई भी अगर क्वालिफाई करके आता है तो हम सीधे उसको क्योंकि वो को होता है वह qodaने के नाम होता है कि भारत का कोटा है तो हमने एक व्यवस्था दी हम मतलब सारी कमिटी ने मिलकर के को सदी कि इनको ट्रायल देना पड़ेगा अब कैसे होगा तो ट्रायल यह हो गा कि पहले जो कंपिके खिलारी हैं उनका आपस में ट्राइल होगा की और जो उस समय फर्श आएगा चार-छे दिन के बाद हफता बेवस्था दी जाएगी ये खटा के बाद जो देश में फर्श आता है और जो क्वालिफाइग करके आया उसके बीच में इनका एक मुकाबला होगा अगर जो क्वालिफाइग करके आये हैं अगर ये उस बच्चे को ह और मिलेगा उस बच्चे को हराने को अगर कोई नया बच्चा आता है तो पहले उसको देश के बच्चों को हराना होगा फिर इनको दो बार हराना होगा अगर दो बार इनको हरा लेगा तो वो जाएगा इसका भी इन लोगों को विरोध है और मेरा मानना है कि यह पालसी हम सही दुनिया की बशार यहिंख करके लाए ए मिलता था आज इन के ासंका मेहनती ऋनके गार्जियन मतलब जहां हमको कोई संग्यान में नहीं लेता था वहां टाप फाइब में पहुंचे है तो आप रेस्लिंग फेडरेशन के अध्यक्ष ब्रिजभूशन शरन सिंग को सुन रहे थे ब्रिजभूशन शरन सिंग ने तमाम आरोपों को खारिज कर दिया है आरोप ब्रिजभूशन शरन सिंग ने लगाया है कि यह जो मामला है वो फूल तरीके से पॉलिटिकल है वो शुरू सही कह रहे हैं कि इसके पीछे एक उद्योग पती और सियासी लोगों का हाथ है साथी साथ उन्होंने हमला बोला है उन लोगों पर कि जो लोग धरने पर बैठे हैं वो एक अखाडे और एक परिवार से तालुक रखते हैं बाकि देश के किसी भी राजजी के खिलाडी की तरफ से इस तरीके के आरोप नहीं लगे हैं हर्याणा के अभी जो बाकी खिलाडी है उनकी तरफ से इस तरीके कारोप नहीं लगे हैं उनने विश्वास जताया है कि उनको जाच एजन्सियों पर भरोसा है कोट पर भरोसा है